आड tubing स्टूडेंश कैसे आप सब उमीद है अच्छे होंगे और अच्छे ही रहना है तो आज हमारा चैप्तर है स्टूडेंट इंडीजर्स, चैप्टर 500 6 टो स्टूडेंट 210 से पहले आपको मैंने समझा रखा है कि नेच्छल नंबर क्या होते हैं, what is नेच्छल नंबर, ठीक है, नेच्छल नंबर स्टुडेंट होते हैं, जो हम one से शुरू करते हैं, one, two, three, four, five and so, इसी तरह से स्टुडेंट, अगर हम इसमें zero include कर दें, नेच्छल नंबर के अंदर, यानिके zero, one, two, three, four, five and so on, तो स्टुडेंट यह हो जाते हैं, हमारे whole number, ठीक है स्टुडेंट, तो नेच्छल नंबर होते हैं सबसे पहले, उसके बाद whole number, next आता है हमारे पास integers, जो हमारा chapter है, तो integers के अंदर क्या होता है स्टुडेंट, zero, positive number, positive nature number और negative number भी इसके अंदर include हो जाते हैं, जैसे कि हमारे पास zero है, तो zero से left में minus one, minus two, minus three, और आगे हम चाहेंगे zero से आगे, तो one, two, three and so on, यहनिके positive number भी include होते हैं, negative भी और zero भी, ठीक है स्टुडेंट, तो यह हमारा chapter है integers, तो चलते हैं chapter की तरफ, स्टुडेंट आपको एक number line दी वी है, जैसे कि यहाँ पर zero है, zero से आगे one, two, three, four, five, six, seven, eight, अगर आप left में जाएंगे, तो negative terms आ रही है, ठीक है स्टुडेंट, इसके अंदर हम preceding और succeeding number भी बता सकते हैं, या फिर हम कहें predecessor और successor, तो predecessor के लिए student आपको left में जाना पड़ेगा, जैसे predecessor के लिए zero से left में, minus one, minus two, minus three, minus four, minus five, यह हर एक number एक दूसरे के predecessor है, ऐसी one का successor, two, two का three, three का four, four का five, five का six and so on, तो आप से predecessor और successor के बारे में अगर पूछता है, तो आप एजली बता सकते हैं, जैसे यहां पर predecessor की बात करें, ten से पहले, क्या था student, nine, eight से पहले seven, five से पहले four, three से पहले two, और zero से पहले minus one, अगर यहीं पर है, अगर हम successor की बात करें, इसी पार्ट के अंदर, अगर successor की बात करें, तो ten से आगे 11 आता है, eight से आगे nine, five से आगे six, three से आगे four, और zero से आगे one, तो यह student क्या होते है, successor, तो simply एक line होती है, line के ओपर numbers, जैसे कि आप scale पर भी देख सकते हैं, zero, one, two, three, और left में जाते हैं, तो minus one, minus two, two, so on, तो इस तरह से जो numbers होते हैं, student यह क्या होते हैं, integers, तो अब हम इसकी exercise की तरफ चलते हैं, exercise six point one, जैसे कि पहला question है आपके पास, write the opposite of the flowing, तो एपार्ट है increase in weight, देखें, increase का मतलब बढ़ रहा है, तो अगर weight बढ़ रहा है, तो उसका opposite क्या होगा, decrease, तो एपार्ट का अंसर आगया, student, decrease in weight, इसी तरह से B में है 30 km north, अगर हम इंडिया का मैप देखें, north उपर की तरफ जाते हैं, और south नीचे की तरफ, तो B पार्ट में क्या जाएगा, 30 km south, ठीक है, first में decrease in weight, और second में हो गया, आपका B पार्ट में 30 km south, 3rd में आता है, 326 BC, तो BC का opposite student होता है, AD, तो 326 AD, इसी तरह से D में है, loss of rupees 700, अगर किसी को loss होता है, तो loss का opposite उसको profit लेते हैं, तो D में क्या आ जाएगा, profit, profit, profit of rupees 700, इ में है 100 meter अबव, अबव का opposite क्या होता है, student, below होता है, तो E पार्ट में क्या आएगा, 100 meter below sea level, ठीक है student, यह first question complete हो गया, increase के लिए decrease, north के लिए south, loss के लिए profit, और BC के लिए AD, और अबव के लिए student क्या आएगा, below आएगा, ठीक है, तो यह question number first हो गया, question number second student, represent the flowing number as integers with appropriate sign, ठीक है, तो आपने integers बताने है, with sign, पहला है, an aeroplane is flying at a height 2000 meter, तो 2000 meter को student, आप लिखेंगे, two के आगे three zeros, ठीक है, 2000 meter, above, above के लिए, उपर, उपर के लिए student क्या sign लगाएंगा, प्लस का sign लगे, तो A का अंसर आगया, प्लस 200 meter, B में है, a submarine is moving at a depth, depth के लिए आपको नीचे जाना परता है, 800 meter below, below का मतलब minus, तो minus 800 meters, C part में है, a deposit of rupees 200, deposit का मतलब जमा करवाते हैं, जैसे हम बैंक में जाते हैं, तो पैसे जमा करवाते हैं, तो प्लस 200 rupees, D में है withdrawal, हम पैसे निकाल रहे हैं, तीक है, withdrawal का मतलब होता है, पैसे निकालना, of rupees 700, तो minus 700 rupees आ जाएगा, तीक है student, ये question number second हो गया, इसमें आपने numbers बताना है, statement को पढ़के, और उसका sign बताना है, कि जैसे कि यहाँ पर withdrawal के लिए minus हो गया, deposit के लिए plus हो गया, इसी तरह से below के लिए minus हो गया था, और height above, अबव के लिए plus का sign आ गया था, question number third में है, represent the flowing numbers on a number line, तो हम क्या करते हैं कि एक line draw करेंगे, जैसे कि हमने एक line draw कर ली, और plus five, तो मैं एक ही line के ओपर इन सभी numbers को draw कर लेता हूँ, तो पहले हमने एक line को अच्छे से draw कर लिया, और अब इसके ओपर हम student क्या करेंगे, numbers लिखतेंगे, जैसे कि zero हो गया, right में one, two, three, four, five, six, seven, eight, और left side में student हम minus में लेकर चलेंगे, minus one, minus two, minus three, four, five, six, seven, eight, minus के nine, minus के ten, अब हम क्या करेंगे, कि इन को draw कर लेंगे, जैसे plus five के लिए आपको right में जाना पड़ेगा, तो यह हो गया student, plus five, बी पार्ट में minus ten, तो minus ten के ओपर मैं ऐसे arrow लगाके, शो कर देता हूँ, c है plus eight, तो eight के ओपर arrow का sign लगाके, हम plus eight कर देते हैं, d में है minus one, तो यहाँ मैंने minus one कर दिया, e है minus six, तो minus six के ओपर मैंने arrow लगाके, इसको draw कर दिया, तो student मैंने एक ही line के ओपर question number third को complete कर दिया, question number fifth में student following is the list of temperature of five places in India on a particular day of the year, जैसे कि सियाचिन है, सियाचिन में दिया हूँ 10 degree Celsius below zero, तो उसके लिए minus 10 degree Celsius आप लिख देंगे, शिमला में है, two degree Celsius below, तो minus two degree हो गया, एहमदाबार, thirty degree Celsius above, अबव के लिए plus का sign रहेगा, इसी तरह से देली में भी above है, तो plus twenty degree, शिरी नगर में below है, तो minus के five degree Celsius, तो जहाँ पर below आएगा, तो below के लिए आपने क्या करना है, माइनस का sign यूज करना है, और above के लिए plus का sign यूज करना है, भी पार्ट में कहता है, flowing is the number line representing the temperature in degree Celsius, तो जो भी हमने temperature बताए है, अब आपने उनको number line के पर represent करना है, जैसे कि C-10, तो यहाँ पर arrow लगा के आप C-10 लिख देंगे, फिर उसके बाद है शिमला, शिमला minus 2, तो minus 2 के लिए आपको 0 से पहले minus 2 मिलेगा, तो यहाँ पर शिमला हो गया, ठीक है student, फिर next था हमदाबाद, एहमदाबाद के लिए 30 डिगरी है, 30 के उपर arrow लगा कर, एहमदाबाद लिख देंगे हम, नेक्स्ट है देली, देली के लिए 20, तो 20 के उपर arrow का निशान लगा कर, देली लिख देंगे, और लास्ट में है शिरी नगर minus 5, तो minus 5 के उपर arrow लगा कर आप शिरी नगर लिख देंगे, ठीक है, तो यह इस तरह से हमने क्या किया, कि number line के उपर इनको लिख दिया, फिर आता है, which is the coolest place, coolest place का मलब जो सबसे ठंडा है, तो सबसे ठंडा कौन है, सियाचिन, सियाचिन का temperature सबसे कम है, तो सियाचिन, और write the name, place where the temperature are about 10 degree Celsius, तो 10 degree Celsius से जो अधिक temperature था, वो किसका था, देली का, ठीक है भी हम कर चुके हैं, और एहमदाबाद, इन दोनों का temperature जो है, वो 10 degree Celsius से ज़्यादा है, कौनिशन नमबर 6 में है, in each of the flowing pairs, which number is to right of the other on the number line, तो कौन सा right में है, कौन सा left में, जैसे कि a part है, 2,9, तो 9 क्या है, is right to 2, तो क्योंकि 2 पहले आता है, 9 बाद में आता है, इसी तरह से minus 3 or 8, तो minus 3 is right to minus 8, देखें, minus का sign जो छोटा होता है, वो बड़ा हो जाता है, तो minus 3 जो है, वो minus 8 के right में होगा, ऐसे ही 0 और minus 1 में, 0 is right to minus 1, फिर है minus 11 और 10, हमें पता है कि जो 10 है, वो positive वाला नंबर बड़ा होता है, तो 10 is right to minus 11, फिर e part minus 6 और 1, तो 6 is right to minus 6, और last में f है, तो f में क्या है, 1 is right to minus 100, तो इस तरह से question 6 में आपने देखना है, कि जो number बड़ा है, वो छोटे के क्या होगा, right में, देखें, line होती है, right में, right जो होता है, वो बड़ा होता है, और left में जो number होते हैं, वो smaller होते हैं, तो आप easily इसको बता सकते हैं, 7 में, write all integers between the given pairs, write them in increasing order, जैसे कि A है हमारा zero and minus seven, तो zero और minus seven, तो zero तो right में हो गया, और minus seven left में, ठीक है ना, तो zero तो right में हो गया, minus seven क्या हो गया, left में, तो इनके आपको बीच के number बताने हैं, तो बीच के number क्या होंगा, student, minus one minus से पहले, minus two, minus three, minus four, minus five, minus six, ठीक है, student, ये अंसर आजाएगा, कि minus six से लेकर, minus one तक, बी में है, minus four and four, अब four से पहले student क्या आता है, three, फिर two, फिर one, फिर zero, zero से पहले minus one, minus two and minus three, सी में है, minus eight और minus fifteen, तो minus eight और minus fifteen, तो हमें पता है कि minus fifteen जो है, उससे बड़ा minus fourteen होता है, minus thirteen, minus twelve, minus eleven, minus ten, और minus nine, तो minus eight और minus fifteen के बीच में ये नंबर आगए, इसी तरह से minus thirty और minus twenty three, minus thirty के बाद minus twenty nine, minus twenty eight, minus twenty seven, और इसी तरह से minus twenty six, minus twenty five, minus twenty four, तो ये सभी नंबर जो है, minus thirty और minus twenty three के बीच में आ जाएंगे, बस ये धिया रखना है कि left में छोटा होता है, right में बढ़ा होता है, बाकि आप इसको इसको इसली कर सकते हैं, question number eight में है, right the four negative integers greater than minus twenty, तो minus twenty से बड़े नंबर कौन से होगे है, देखो minus में जो छोटे नंबर होते हैं, वो बड़े हो जाते हैं, तो minus nineteen, minus eighteen, minus seventeen, और minus sixteen हो जाएंगे, इसी तरह से अब आगे greater की जगा less है, किस से minus ten से, तो minus ten से less, बलब जितने चोटे नंबर होंगे, उतने less होते जाएंगे, जितने बड़े नंबर होंगे, उतने चोटे होते जाएंगे, तो minus ten से चोटा minus eleven, minus twelve, minus thirteen, और minus forty, ठीक है, तो यह four negative integers होगे, less than minus ten, ninth में है, for the flowing statement, right, true or false, if the statement is false, correct the statement, तो देखें, नाइन्थ में क्या है, पहले कर रहा है कि, minus eight is right of minus ten, तो आप एक लाइन कीच लेंगे, तो minus eight और minus ten कहा होगा, देखो, सबसे पहले तो, minus eight इधर होगा, minus ten left में, यानि कि, right में minus eight होगा, left में minus ten, क्योंकि minus का जो छोटा नमबर होता है, वो बड़ा होता है, तो, यहां पर minus eight is to the right, तो यह बिलकुल true है, क्योंकि minus eight क्या है, right में, minus hundred is right of minus five, तो यह false है, तो यह minus eight तो कहा होगा, left में होगा, c में smallest negative integer is minus one, तो यह भी false है, क्योंकि minus one से तो छोटे, बहुत सारे नमबर हैं, जैसे कि minus two, minus three, तो यहां पर smallest की जगा क्या आएगा, greatest, ठीक है, डी में है, minus twenty six is greater than minus twenty five, तो minus की जो छोटी टरम होती है, वो क्या होती है, minus की जो बड़ी टरम होती है, तो यह वो क्या होती है, छोटी, तो यह false, तो यहां वर्डिंग आनी थी, smallest, ठीक है, student, तो यह question number हमारा, ninth complete हो गया, question number ten में है, draw a number line and answer the flowing, which number will reach if we move four numbers to right of minus two, तो हम एक number line ले ले लेते हैं, यहापर student, और, जैसे कि यहाँ पर बीच में जीर हो गया, one, two, three, four, five, left में minus one, minus two, तो student यहाँ पर गह रहा है कि, four number moves to right of minus two, तो minus two से आपने right में जाना है, one, two, three, four, तो four number right to minus two क्या आगया student, two आगया, तो tenth का, a part का answer क्या आगया student, two आगया, भी पार्ट में कहा रहा है, which number will we reach if we move, five numbers to left of one, तो अब one से हमें left में जाना है, तो which number will we reach if we move, five numbers to left of one, तो one से left में जाएंगे, तो one, two, three, and four, and five, तीक है, तो वो five numbers क्या रहा था, तो हम five numbers हो गए है, one, two, three, four, five, तो कहां पर जाकर होगे हम, minus four पर, तो answer आगया student, 10th के B पार्ट का, minus four, तीक है student, C पार्ट में है, if we are minus eight on the number line, in which direction should we move to reach minus 13, तो को minus में जो बड़ी term होती है, वो छोटी होती जाती है, तो उसके लिए हमें कहां जाना पड़ेगा, on left side, तीक है, किदर जाना पड़ेगा student, on left side, D में कहता है, minus six on number line, in which direction should we move to reach minus one, अब minus one में जो जो छोटी term होती है, minus की, वो बड़ी हो जाती है, जो छोटा number होता है, तो minus one के लिए आपको कहां जाना पड़ेगा, on right side, ठीक है, तीक है, जब minus number जैसे, minus two, minus three, तब तो आप कहां गएं लेफ्ट में, जब आप, जैसे minus six, minus five, जंबर छोटे होते हैं, तो कहां जा रहे हैं आप, right में, इस चीज़ का आप ध्यान अख सकते हैं, और जैसे भी question होते हैं, तो आप उनको डिएग्राम कर सकते हैं, बहुत ही easy रहता है, तो उमीद है, आज आपको exercise six point one, अच्छे से समझ में आई होगी, तो खूल मेरत करें, माता-पिता का नाव, रोशन करें, और वीडियो अच्छी लगी, तो इसको share भी करें, ताकि education हर बच्चे तक पहुंच सकें, जै माता दी. जै माता है,